Hello friends, मैं हूं अजीज, आप देख रहे हैं movies talk चैनल, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं वांडा के पूरे के पूरे यूनिवर्स के बारे में, जिसकी अब कई सारी रूमर के अकॉर्डिंग यही बात कहीं ना कहीं इसी रूमर के तौर पर कंफर्म भी हो जाती है कि एमसीयू के यूनिवर्स में अब शायद से कैरेक्टर्स और उनके यूनिवर्स को डेवलप किया जाएगा, जिसकी मेरे हिसाब से बहुत नहीं बल्कि काफी ज्यादा जरूरत है। लेकिन अब देखना इंटरेस्टिंग ये रहेगा कि इस कैरेक्टर्स के पूरे यूनिवर्स पर कौन से स्टूडियो की पकड़ ज्यादा अच्छी रहती है, क्योंकि अभी के लिए तो ये आइडिया अगर ओरिजिनली देखा जाए तो डीसी स्टूडियो का है, जिन्होंने पहले ही मैट रीव्स के Batman के पूरे यूनिवर्स की कंफर्मेशन कर दी है और अब नो डाउट उस पर काम भी शुरू हो चुका है, जिसकी तैयारी अब एमसीयू की तरफ से भी फिलहाल तो फिर से कहूंगा कि रूमर के तौर पर वांडा के पूरे यूनिवर्स को लेकर निकल कर आ चुकी है, जिस पर मैंने आपको बीच बीच में कई सारे अपडेट दिए थे और अब उन्हीं सभी को एक साथ कनेक्ट कर कर बात करते हैं वांडा के इस पूरे यूनिवर्स की, जो कि डेफिनेटली डार्क मैजिक की तरफ जा रहा है। कैसे तो चलिए अब उन्हीं सभी के बारे में डिस्कशन करते हैं, जिससे पहले बनेगी हर बार की तरह मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट, जो कि है इस चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, तो सबसे पहले ही बात कर लेते हैं एलिजाबेथ ओल्सन यानी कि एमसीयू के यूनिवर्स की scarlet witch के बारे में, जिनकी एक हिसाब से death Doctor Strange in the Multiverse of Madness film के एंड में दिखाई गई थी। और हाँ, हम डाई हार्ट फैंस के अकॉर्डिंग डार्क होल्ड के उस टेम्पल में जो मैजिक हुआ था उससे डेफिनेटली वांडा बच भी गई होगी, क्योंकि इस फिल्म के रिलीज से पहले ही एलिजाबेथ ओल्सन की डील चार से पांच प्रोजेक्ट के लिए कंफर्म कर दी गई थी, जिससे कि नो डाउट उनके कैरेक्टर के जिंदा होने की एक हिसाब से हमें कंफर्मेशन मिल भी जाती है। लेकिन फिर भी उनका फ्यूचर इस एमसीयू के यूनिवर्स में आगे कैसे बढ़ेगा वो एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। और अब उन क्वेश्चंस पर आए तो सबसे पहले तो अगेन कहूंगा वांडा के ही कैरेक्टर को लेकर किसी न किसी तरीके के सोलो प्रोजेक्ट्स की काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग रूमर भी है, जो कि बेसिकली शायद से सीरीज नहीं होगी, क्योंकि इसी यूनिवर्स के इर्द गिर्द जो बाकी प्रोजेक्ट्स का जाल बुना जा रहा है वो कहीं सीरीज तो कहीं मार्वल स्पेशल के कंटेंट की भी हिंट देता है, जिसमें अब सबसे पहले बात कर ली जाए सीरीज की तो यहाँ पर नाम निकल कर आता है एगेथा कॉन्वेंस ऑफ केओस का, जिस प्रोजेक्ट पर तो जोरों शोरों से काम शुरू है, क्योंकि शो में एगेथा के अलावा जो लॉक नाम के एक्टर को भी कास्ट कर लिया गया है और उनसे रिलेटेड रूमर फिलहाल तो वीकेंड की चल रही है, जिस पर अगेन मैं कहूंगा इतनी भी बड़ी कंफर्मेशन निकल कर नहीं आई है, इसलिए आप इतनी ज्यादा बड़ी उम्मीद तो लगाकर फिलहाल उनके कैरेक्टर से ना रखिएगा। लेकिन हाँ, कास्टिंग हुई है ये बात तो कंफर्म है। लेकिन इसके अलावा एगथा का ये शो एगथा की जर्नी के अलावा वांडा के यूनिवर्स पर कितना ज्यादा फोकस करता है उस पर भी ऐसी कोई बड़ी अपडेट निकल कर नहीं आई है। लेकिन फिर से कहूंगा रूमर बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग है कि ये सीरीज कहीं ना कहीं वांडा के यूनिवर्स से कनेक्टेड ही रहेगी, क्योंकि आफ्टर ऑल एक डार्क मैजिक के यूनिवर्स की शुरुआत अगर इसी से की जाए तो चीजें बिल्कुल परफेक्ट चलती है, क्योंकि इन सब में अगर वांडा के यूनिवर्स से कोई प्रोजेक्ट पहले निकल कर आएगा तो वो यही है, जिसके बाद इस लिस्ट में नाम सीधे Wander Man की सीरीज या फिर कहो स्पेशल का निकल कर आता है। यानी अब तक इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन निकल कर नहीं आई है कि ये प्रोजेक्ट सीरीज है या फिर एक स्पेशल, लेकिन जो भी हो प्रोजेक्ट अब हंड्रेड परसेंट बन रहा है, ये बात कंफर्म कर दी गई है। जिसके बाद फिर क्या था, लोगों ने जेम्स गन के ही दिए गए हिंट्स को पकड़कर सीधे नेथन फिलियन का नाम ही निकल कर आगे रखा, जिन्हें गार्डियंस के यूनिवर्स में बार बार एक एक्टर के तौर पर, I mean film actor के तौर पर इन्हीं चीजों को कंफर्म करने के लिए दिखाया जा रहा था कि वो आगे चलकर शायद से सिमोन विलियम्स का कैरेक्टर प्ले करेंगे, जिसे हाँ हम वंडर मैन के नाम से जानते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेट फिलहाल तो उन्हें लेकर ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा, क्योंकि अब डेडलाइन वालों की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इस क्रेडिट को उनसे छीनकर डीसी के ब्लैक मेंटा यानी कि याया अब्दुल मतीन को दे दिया गया है, जिनकी रूमर आई थिंक तीन से चार महीने पहले ही काफी ज्यादा सर्कुलेट हो रही थी। लेकिन अब ये डील फाइनल है, जिससे कि एमसीयू के यूनिवर्स में अब याया अब्दुल मतीन भी एंटर कर रहे हैं। और अगर आप ये सोच रहे हो कि वंडर मैन का कनेक्शन वांडा से कैसे है तो उस पर भी आऊंगा, जिससे पहले बात कर लेते हैं एक और एक्टर बेन किंग्सली की, जो एमसीयू के यूनिवर्स में ट्रेवर के कैरेक्टर का रोल प्ले करते हैं। और बेसिकली वो इसके अलावा भी इस यूनिवर्स में एक एक्टर ही है जो शायद से विलियम के साथ किसी ना किसी फिल्म में काम कर चुके होंगे, क्योंकि कॉमिक बुक के अकॉर्डिंग विलियम का कैरेक्टर भी मार्वल की कॉमिक बुक का एक एक्टर ही था। जो चीज अगर आपको बिल्कुल भी क्लियर समझ नहीं आ रही तो इटर्नल्स की फिल्म के किंगो के कैरेक्टर का एग्जाम्पल आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट रहेगा, ताकि आप उससे अंदाजा लगा सको कि वंडर मैन का कैरेक्टर एमसीयू में किस तरीके से एग्जिस्ट करेगा। लेकिन इसके अलावा भी कॉमिक बुक में इसकी एक अलग ही हिस्ट्री है, जो बेसिकली इसे वांडा से भी कहीं ना कहीं कनेक्ट करती है, क्योंकि विजन के चले जाने के बाद इन दोनों का भी चक्कर चला था, जिसके पहले की इस कैरेक्टर की ओरिजिन असल में एक बिजनेसमैन के तौर पर थी, जो अपने पिता के बिजनेस को बिल्कुल भी ठीक तरीके से संभाल नहीं पाता, क्योंकि इसका कंपटीशन मार्केट में टोनी स्टार्क से था, जैसा कैरेक्टर हमने आयरन मैन टू में जस्टिन हैमर का देखा है। यानी कि हो सकता है कि इन दोनों का कनेक्शन कहीं ना कहीं इस मामले में बना दिया जाए, क्योंकि कॉमिक बुक में भी वंडर मैन का एक भाई था जिसे ग्रिम द रीपर के नाम से जाना जाता है। लेकिन खैर फिलहाल तो उस कैरेक्टर की बात नहीं हो रही, इसलिए उसे छोड़ फिर से आते हैं विलियम यानी कि वंडर मैन पर, जो अपनी इस हार के बाद सीधे जीमो से मदद मांगने गया था, जिसने उसे पावर्स दी थी। और फिर अवेंजर्स की बैटल में उसे सच पता चल गया था, जिसके बाद एंटीडोट ना मिलने की वजह से जो जीमो ने उसे नहीं दिया था उसकी मौत हो गई थी। और फिर किसी वूडू मैजिक से उसे ज़ॉम्बी के तौर पर लोगों के सामने प्रेजेंट कर दिया गया था, यानी कि अवेंजर्स के सामने, जिसके बाद की बाकी सिचुएशन से उसे हांग पिम ने निकाला था। और फिर यहाँ से हुआ था विजन का जन्म, जिसके दिमाग से ये दोनों बने हुए हैं। और इसी कारण से इस कैरेक्टर का कनेक्शन वांडा से बहुत ही ज्यादा बना था। और जब विजन की मौत हुई थी तो वंडरमैन की ही बॉडी को यूज कर कर फिर से विजन को जिंदा किया गया था, आई मीन व्हाइट विजन, और उन सारी की सारी स्टोरीज को कंटिन्यू करते हुए। लेकिन अब मैं आपको कॉमिक बुक में बिल्कुल भी ज्यादा उलझाना नहीं चाहता, इसलिए सीधे मुद्दे पर आए तो शायद से ऐसी कोई सिचुएशन हमें वंडरमैन की सीरीज में देखने के लिए मिल सकती है, जो अब अगर एक्टर के तौर पर लोगों के सामने प्रेजेंट की जाए तो किंगो की तरह वो भी कॉमेडी हो सकती है, या फिर अपनी ओरिजिनल रूट पर चलते हुए वो एक अच्छी स्टोरी प्रेजेंट कर सकती है, क्योंकि विजन के कैरेक्टर को लेकर फिलहाल तो एमसीयू में भी चीजें बिल्कुल भी ठीक नहीं चल रही। ऊपर से व्हाइट विजन का कैरेक्टर अभी अपने ही एक क्वेस्ट पर निकला हुआ है, जिसका ऑफिशियल टाइटल एमसीयू के यूनिवर्स में विजन क्वेस्ट भी रखा गया है। और इसमें शायद से हो सकता है कि वांडा भी अपीयर हो, यानी कि एलिजाबेथ ओल्सन, जिस पर अब तक ऑफिशियल कंफर्मेशन निकल कर नहीं आई है। और ऐसा ही कुछ वंडर मैन के प्रोजेक्ट से भी रिलेटेड है, जिससे हटकर मैं विजन के प्रोजेक्ट की बात कर रहा हूँ। और इस प्रोजेक्ट में हम विजन को खुद को ही एक्सप्लोर करते हुए देखने वाले हैं, जो आगे चलकर खुद को पहले की तरह सॉफ्ट हार्टेड में कन्वर्ट कर लेगा अपनी उस सीरीज में, या फिर कहो किसी स्पेशल में, खैर छोड़ो, प्रोजेक्ट बन रहा है, ये चीज काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यानी अब अगर इस हिसाब से देखा जाए तो इसे मिलाकर ये चौथा प्रोजेक्ट है जो कि बेसिकली वांडा के ही यूनिवर्स को आगे बढ़ा रहा है। लेकिन इन सब में एक report my time to shine वालों की भी थी, जिन्हें मिलाकर एक पांचवा प्रोजेक्ट भी है जो कि बेसिकली चिल्ड्रंस क्रूसेड पर फोकस करता है। यानी कि वांडा के दोनों बच्चे विकन और स्पीड, जो एवेंजर्स की उस स्टोरी लाइन में डेफिनेटली अपनी माँ को ही ढूंढने के लिए निकलते हैं, जो कि हो सकता है कि वांडा के विजन की एवेंजर्स के लेवल का प्रोजेक्ट हो, जिस पर अभी मुझे लगता है कि ज्यादा बात करनी चाहिए, क्योंकि जैसी जर्नी उस चिल्ड्रन क्रूसेड में दिखाई जाएगी उसकी एग्जैक्ट अपोजिट स्टोरी हमने मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस में देखी है। यानी अब सब कुछ डिपेंड करता है प्रेजेंटेशन पर, जो कि मुझे इन सब के बीच वांडा के हिसाब से बहुत ज्यादा अच्छी लग रही है। बाकी लेट्स सी कि एमसीयू वालों का टेक उस पर किस तरीके का रहता है, क्योंकि अब जाकर कई सारी रूमर्स और कुछ कंफर्मेशन के अकॉर्डिंग एक ढंग के प्रोजेक्ट और उसके यूनिवर्स को बढ़ाने की ये काफी अच्छी डिटेल्स है, जिन सभी से रिलेटेड फिलहाल तो इंटरनेट पर थियरीज भरी पड़ी है, जिस पर तो मैंने इस वीडियो में बिल्कुल बात तक नहीं की। बाकी अगर देखते हैं कि इस वीडियो का रिस्पॉन्स अच्छा रहेगा तो डेफिनेटली मैं उन थियरीज को भी अपने इस चैनल पर डिस्कस करूंगा, ताकि आपके लिए वांडा का बन रहा ये यूनिवर्स उन थियरीज के तौर पर ही सही समझने में काफी ज्यादा आसान रहे। क्योंकि अब मुझे लगता है इस वीडियो को करना चाहिए यहीं पर खत्म। बाकी मैं हूं अजीज, आप देख रहे थे movies talk चैनल, जिसे अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में बने हुए इस बेल आइकन के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। बाकी अब मैं मिलता हूं जल्दी आपसे दूसरी किसी वीडियो में किसी और फिल्म या फिर किसी और सीरीज के टॉपिक पर बात करते हुए। तब तक के लिए आप मेरे चैनल के बाकी दूसरे वीडियोस को भी इंजॉय कीजिए। और टिल then bye.